FTSE की सेमी एनुअल रीबैलेंसिंग हो रही है, रिव्यू हो रहा है, रिव्यू होगा और रिव्यू के बाद रीबैलेंसिंग होगी। तो जो stocks FTSE के इंडेक्स में है उसमें किसी का वेटेज कम, किसी का ज्यादा हो सकता है, कोई बाहर निकल सकता है, कोई अंदर आ सकता है। तो कौन से stocks हैं जहां पर इस तरह का एक्शन हो सकता है, ये बताने के लिए तैयार है आपके साथ वरुण। वरुण बताइए।
डेफिनेटली अनिल जी, तो ये हर साल होता है, इनफैक्ट साल में दो बार होता है, सेमी एनुअल रिव्यू है। तो इस बार जो है 19 अगस्त को जो लिस्ट है वो you know बाहर निकल के आएगी और 16 सितंबर से ये जो रिव्यू के you know changes है वो लागू होने वाले हैं। अब कुछ ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट है जिसके बेसिस पे मैं आपको ये बता रहा हूँ कि कहाँ कहाँ ज़्यादा इन्फ्लोज आ सकते हैं या फिर जहाँ जहाँ चेंजेस हो सकते हैं। एक तो जो FTSE ऑल कैप और वर्ल्ड कैप इंडेक्स में शामिल हो सकते हैं उसमें सबसे बड़ा बेनिफिशियरी जो होगा वो कोटक महिंद्रा बैंक होगा, क्योंकि ये शामिल हो सकता है और इसके चलते करीब छह करोड़ डॉलर के आसपास के इन्फ्लोज जो है इस कंपनी में आ सकते हैं। हाल ही में रुचि सोया का जो नाम चेंज हुआ था पतंजलि फूड, इसको शामिल किया जा सकता है और 2.7 करोड़ डॉलर के आसपास के इन्फ्लोज आ सकते हैं। इसके अलावा ब्लू डार्ट, हाल ही की लिस्टेड कंपनी वेदांत फैशन और देवयानी इंटरनेशनल जो है इनको शामिल किया जा सकता है और करीब करीब डेढ़ करोड़ डॉलर के आसपास के इन्फ्लोज यहाँ आ सकते हैं। कुछ माइग्रेशंस भी हो सकते हैं जिसमें FTSE ऑल वर्ल्ड इंडेक्स जो है उसमें काफी माइग्रेशन होंगे और इसमें सबसे ज्यादा पैसा अगर कहीं आएगा तो वो इंडियन होटल्स में आएगा। करीब साढ़े चार करोड़ डॉलर के आसपास का इन्फ्लोज यहाँ आ सकते हैं। सीजी पावर, अतुल लिमिटेड, इनमें करीब तीन तीन करोड़ के तीन करोड़ डॉलर के आसपास आ सकता है। शेफलर इंडिया, गुजरात फ्लोरो और लिंडे इंडिया, ये वो तमाम कंपनीज है जहाँ पे you know migrate किया जा सकता है और इसके चलते इन कंपनियों में इन्फ्लोज आएगा। तो ये तमाम वो कंपनीज है जिनको आपको नजर रखनी है। 19 अगस्त को लिस्ट जारी होगी और 16 सितंबर से ये जो बदलाव है वो लागू होने वाले हैं।
ओके, तो ये है आपके लिए 16 सितंबर से जो बदलाव होंगे और 19 अगस्त को लिस्ट जारी होगी, तो उसके आसपास थोड़ा एक्शन बनना शुरू होगा इन सारे Stock में।
हाँ, 19 अगस्त को लिस्ट जारी होगी।